राम मंदिरास बाविस्तार खिला उदघातन हुणारे, पन त्या पुर्वी राम मंदिरासे कही फोटो राम मंदिर न्यासान जारी केलेट या एक्स्कलोजेफ फोटो मद हूँन राम मंदिराची भव्याता दिसुनेटे एकाप एक्षा एक सुन्दर कलाकृती राम मंदिराचा भिंती वर साकाने तालेले आहे तानी अडिच एकरावर राम मंदिराचा बांध कम करने ताले हे मंदिर तीन मजली असुन त्याची उन्ची एक्षे बासस्ट फूट इतकी आहे मंदिर परिसरात राम मंदिरा बरोबर चांखी साहा मंदिरांचा निर्मान करने तालेले मंदिराचा मुख्य प्रवेश्ट द्वार सिह द्वारसे राम मंदिराच एकुण 329 खाम भाहे तानी गर्भग रुहात 1160 तर वर्च्वा मजली अवर 122 खाम असुनारे तानी या सर्वान्चा बांध काम सागवा नाचो लाकडा पसुन करने तले मंदिराच रामाची मुख्य एककावन इंसाची अस्रणारे आणी राम मंदिराच एकुण 5 गुमट अस्रणारे दंड कारण्य आणी आसपास चा भागातील अने गावांची नाव ही शिराम यांचा कालापासुन असलेच इतिहास कार मांतार बस्तर वस्तर वरुन खरतर बारसूर बानासूर हे नाव पडलेच बोलला जात विशेश मंजे फारस गाव जवल एक गुहा है इतेच प्रभूशी राम आणी जटायू यांची भेट जाल्याचा दाखला दिला जातो तर दुसी कडे राइपूच्या चपका गाव इतल वैशिष्ट मंजे प्रत्यक ठीकानी भगवान हनुमान यांची प्रतिमा किवा मुर्ती पाहला मेते प्रभूशी राम या गावात याण्या पुर्वी वानर सेवा चपका मधे पोहुचली आणी यावी वानर से निला शांत कड़ें साथी ग्रामस्थनी भगवान हनुवान यांची प्रतिमा गावाद स्थापन के लियाचा बोलने जाता इंडिया को जहांपर कुट्री कहा जाता है वहीं करता है की माश моей सीथा का जब हरन करstill त्यौन चाया तो जो बस्तर गीरा औहूं सेंटर को बस्तर का है ग्राम चपका में प्रवेस्ट करेंगे, वहां आपको प्रत्ते घरों में हनुमान जी का मुर्ती देखने को मिलेगा, या फिर हातों से भितिचित्र बनाया हुआ मिलेगा, जिसे वानर से कभी बस्ती में या गाओं में आ जाते थे, तो उत्पात मतलब करते थे, तो उसको नियंतन करने के लिए गाम वाले अपने प्रवेश घर के प्रवेश द्वार में हनमान जी का मुर्ती इस्थापित करते थे जैसे वो किसी घर में हनमान जी का मुर्ती देखते थे तो उसको देखकर ये वानर सांत हो जाते थे